हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग यह देखिए एक मैं गलेशे शुरू होने वाला यह बेबी स्वेटर बेबी नहीं कह सकते यह पांच से छे साल के बच्चे का स्वेटर है यह बना रही हूं और यह सारे पार्ट्स एक साथ ही शुरू होंगे यह देखिए इस तरह से और यह थोड़ा सा लूज ही आप इसको चाहें तो बैगी स्टाइल में है थोड़ा धीला धाला सा ही प्लोगर टाइप का स्वेटर होता है इसे गर्ल और वाइस दोनों पहन सकते हैं इसे आप एक कलर दो कलर तीन कलर कैसे भी डिजाइन डालके स्टार्ट कर सकते हैं है बहु मैंने दो कलर डाले हैं बीच में एक चोटी डाली है और यह जालियों से शुरू होकी है फंदे बढ़ते बढ़ते आपके हिसाब। जितने फंदे आपको रखने उतने बढ़ते हैं इसमें कि यहां से मैंने स्टार्ट किया है और यहां गले में मैंने आप छोटा बड़ा जितना आपके बच्चे के सर में चले जाए उतने हिसाब से आप फंदे डाले यहां पर मैंने 88 फंदे डालें और 88 फंदे डालने के बाद मैंने नीचे ये last वाली row में मैंने एक दो जब सलाईयां ये मैंने तोटल आप अपने जितना border रखना हो लेकिन नॉर्मली गले में ए से तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ सलाईयों का यह बॉर्डर है और मैंने लास्ट की दो सलाईयों में एक सलाई में छे, दूसरी सलाई में छे, मतलब टोटल बारा फंदे बढ़ा दिये हैं, और बारा फंदे बढ़ाने के बाद जैसा कि आप यह हैं, और जालियां जो हैं, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, मतलब एक राउंड में टोटल दो, दो चार, दो छे, दो आठ जालिया हैं, यह चोटी है, चार चोटियां, चोटियों के दोनों तरफ, चार जालियां, दो दो जालियां पड़ी हैं, तो टोटल आठ जालिया हो गई अगर मैं इसको आपको दिखाऊं लिखके दिखाऊं तो शायद बहुत इजी है लेकिन वह बोलने समय सबको लगता इजी है लेकिन जब थोड़ा बना लो तब कॉंफिडेंस आता है कि हाँ जी है और आप वीडियो पूरा देखके फिर स्टार्ट करिएगा छोटा बड़ आप अपने हिसाब से बना सकते हैं मैंने स्टार्ट किया 88 फंदे से फिर उस में मैंने लास्ट की टू रोज में अगर आप चाहें आपको लगे ठीक है तो आप 88 फंदे भी रख सकते हैं जैसा आप चाहें जरूरी नहीं कि बढ़ाना ही है आपको मुझे कम लग रहा था इसलिए मैंने बढ़ा दिया 88 फंदे में मैंने लास्ट में 12 फंदे बढ़ाए और 6 एक सलाई में 6 एक सलाई में तो अगर इसको ऐसे देखें 6 प्लस 6 तो अब फिर 12 इसके 100 फंदे हो गए 100 फंदों को हमने डिवाइड करना है नीचे चार भाग में 12 फंदे बढ़ाने के बाद देखिए 88 फंदों से हमने स्टार्ट किया था 12 फंदे बढ़ाए एक सलाई में 6 एक सलाई में 6 तो हमारे पास 100 फंदे हो गए अब इन 100 फंदों को हमें 100 फंदों को डिवाइड करना है 4 पार्ट्स में तो 100 को डिवाइड करेंगे चार में तो 25 फंदे 25 फंदे 25 फंदे 25 फंदे 25 फंदे 25 लेकिन अब यहां पर हमें देखना है चार पार्ट्स में तो तीन पार्ट्स तो हमारे 25 फंदे 25 फंदे 25 के हो गया और जो फोर्थ वाला पार्ट है फोर्थ वाले पार्ट को हम 25 डिवाइड बाई 2 यह हो जाएंगे हमारे 25 को जब दो भागों में हम डिवाइड करेंगे तो 25 को अगर हम डिवाइड करेंगे तो एक 24 24 होंगे एक फंदा एक्स्ट्रा होगा तो इसे हम 12 रख लेते हैं तो बार तो यह हो गया हमारा डिवाइडेशन एक राउंड में 8 stitches increase होंगी बढ़ेंगी यह एक मोटा मोटा हमारा कैलकुलेशन हो गया और हर फंदे में हर सलाई में 8 8 फंदे बढ़ते जाएंगे तो लास्ट में यह हमारे फंदे बढ़के जो अभी तक मुझे लग रहा है वो बढ़के हो जाएंगे तीन सो एक राउंड में में 8 stitches यह जैसा मैंने पहले रिखा है बढ़ेंगी तो एट राउंड में हमें यह यह वाला जो मैंने डाला है यह 30 जालिया डाली है इसमें 30 जालियों में कितने फंदे बढ़ेंगे एट मल्टिप्राइब यह 30 बराबर हो जाएंगे 240 ठीक है एक राउंड में आठ जाली बनी तो तीस राउंड में 240 जाली बन जाएंगी और फिर यह 100 फंदे से हमने इस्टार्ट किया था तो प्लस हंडेट हो जाएंगे हमारे 340 फंदे तो अंत में हमाय पास 340 फंदे बनेंगे अब इन 340 फंदों को हम डिवाइड कर देंगे फोर पार्ट में तो हमाय पास आएंगे पचासी पचासी फंदे तो पचासी को डिवाइड कैसे करेंगे तो हम 84 चौरासी रख लेंगे वह हम आपको आगे आपके फंदे कम ज्यादा भी हो सकते हैं बेसिक इस वाले स्वेटर का यह बेसिक रूल और यह डिवाइड करेंगे फिर आप देख लेंगे बिल्कुल सिंपल है और इजी है तो चलिए मैं आपको दिखाती हूं कि यह जालियां बनीगी कैसे यह तो मैंने इतना बना लिया था लेकिन थोड़े से फंदों में जो यह वाली जालियां यह सब को आती है यह बहुत क और उसके बाद ही मैंने जालियां बनाई अगर मैं बता आती हूं इसके लिए बड़ी सलाईयां हूं तो अच्छा हो लेकिन इतने फंदे थे कि बड़ी सलाई पे भी कम पढ़ने लग रहे यह 9 नंबर की सलाईया है तो फिर मैंने यह सर्कुलर निडल लिए जो तार वाली यह जाली कैसे बनेगी यह मैं आपको दिखाती हूं यह वाली बिलकुल मुश्किल नहीं है सबको आती है लेकिन बाइचांस कोई बेगिनर हो और अभी शीख रहा हो तो मैं उसके लिए बताती हूं आप फिर बोलना मत की वीडियो लंबी हो गई है क्योंकि आप पता नहीं क्यों देखते ही नहीं हो ना शेयर करते हो यह देखो जैसे यहां पर मैंने 88 फंदे डाले हैं तो स्टार्टिंग में मैंने 12 फंदे बिने हैं ठीक है फिर एक जाली डाली है फिर उसके बाद 24 फंदे बिने हैं फिर एक जाली डाली है फिर 24 फंदे बनाए हैं नेक्स जाली कि पंदे को चाह्र पार्ट में हमद डिवाइड करना है तो पत्चिस-फचिस आए फिर उसका तीन पार्ट को को त्पवाले को दो बात में तो हमाई पास तोटल पांच पार्ट बढ़ेंगे तो यह बारा-बारा last वाले हो गए तो ये देखे बीच में 3 जो है हमारे 24, 24, 24 है ये last का बारा है और इधर end का बारा है तो जब ये दोनों ऐसे मिलेंगे तो ये दोनों भी 24 हो जाएंगे तो total अगर हम देखें तो एक, दो, तीन, चार और ये पांच, पांच पार्ट हमारे पास है बीच में 3, 24, 24 के पार्ट है और इधर 12 है और इधर 12 है और यह जाली कैसे बनेगी यह मैं आपको बताती हूं जैसे यहां मैंने स्टार्टिंग में 12 फंदे बिने हैं तो मैंने जैसे मैं बस जाली दिखा रही हूं फंदे मैंने आपको बोल के बता दिय हैं दो 3 और एक है चार सुपोज ही हमारे बारा फंदे हो गए इसमें क्योंकि मैंने बारा रखेंगे आप इस हिसाब से रखेंगे फिर हम उन तीन और एक ये चार ये बारा के बाद हमारा चौबिस है और ये चौबिस दूसरी जाली जालने के बाद हमारा चौबिस हो गया फिर हम उनको आगे करेंगे पहली जाली बन रही है एक बीच वाली चोटी फिर उन आगे करेंगे ये दूसरी वाली चोटी ठीक है फिर हम इन फ करेंगे और ये सीधी तरफ जाली बनेगी और उल्टी तरफ सारे फंदे उल्टे-उल्टे बनेगे तो मैं उल्टे उंथे बून के आपको दिखा कि देखिए ये मैंने मैं लुटी ये ज़ी पूरी उल्टी बंदली रहोगा ये बीज की छोटी एंग और इधर जाली धर जाली जैसा कि आपको इस स्वेटर में दिखाई देगा बीज की चोटी इधर जाली और इधर जाली हर एक राउंड में मैंने आपको बोला पहले भी एक दो तीन चार पांच छे और ये साथ एक राउंड में आठ फंदे बढ़ेंगे अब जब हम दूसी तरफ सीधी तरफ आएंगे तो उसी तरह से फिर बना लेंगे आप देख लीजे एक बार इधर आगे बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो सेंटर की चोटी ए उसके एक फंदा इधर बढ़ना एक फंदा इधर बढ़ना फिर उन आगे करेंगे और बीच का जो ये ये देखिए ये जो चोटी वाला है ये जब तक आपको बढ़ाना है तब तक चलती रहेगी यहां और फिर एक और यह चोटी के बाद बढ़ेगा ठीक है इसी तरह से आपको फंदे बढ़ाते जाने है उल्टी तरफ पूरा उलटा बनेगा और आपको जितने फंदे बढ़ाने हो जितना यह आपको अपनी लेंथ जो यह बैसिकली यह जो हम घटाते हैं decrease करते हैं उसके बाद वाला portion है यह उपर योक वाला portion है तो जितना आपको छोटा बड़ा जैसा भी आपको साटर रखना हो गले पर किसी का गला बड़ा होता है किसी का यह portion बच्चे की health wise और उन पर पर depend करता है और आपका हाथ कैसा चलता है तो अगर आपने यह वाला फंदा जैसे आपने 88 फंदा रख लिया मैंने 30 जालिया बानी आपको कम रखने यह फंदा कम रखना है तो आप उसके हिसाब से रखे तो जितना हमें हमें चाहिए होगा उतनी जालिया हम बना लेंगे इस उल्टी तरफ उसमें मैंने आठ फंदे बढ़ा लिये थे जिससे कि हमारा यह चोटी वाले राउंड में हमारी जाली नहीं पड़ पाईगी तो वह फंदे हमारे आगे जाके कम न पड़े यह चोटी ऑप्शनल है यह तो मैंने अपने से डाली है कोई जरूरी नहीं है आप ड फंदे हो गए हैं अब इनको हम डिवाइड कैसे करेंगे में यही पार्टे बाकी सारा सिंपल है क्योंकि जब मैंने बनाया था तो मैं इसमें बहुत कंफ्यूज हूई थी और उसके बाद मुझे संबन में आया था पता नहीं अभी भी मुझे समझ आया है कि नहीं हो मैं आ जाली यह तीन जाली और यह चार जाली तो यहां हमें क्या करना है यह जो जालिया है वह हमारे बीच में आएंगी जो भी पार्ट होगा जैसे एक स्लीप के सेंटर में आएगी एक फ्रंट के सेंटर में आएगी एक बैक के सेंटर में तो यह वाला पार्ट और यह वाला पा कि यह जो है यह मेरी स्लीप पे जाएगी इस तरह से और यह वाला अभी अलग होगा तो आपको दिखेगा अब यह फंदे जादा है तो फैल नहीं पा रहे हैं यह ऐसे यह स्टार्टिंग और एंड मिलके यहां गले पे ऐसे सिलाई आएगी यह गले पे ऐसे सिलाई आएगी आप यहां पे थोड़ा सा जिससे डालने में दिख करना हो चेन लगा सकते हैं नॉर्मल बटन लगा सकते हैं इस तरह से तो यह हमारा दिखेगा इस तरह से यह फ्रेंट हो गया एक जाली बहां पे आएगी दूसरी जाली इस तरफ आएगी और चौती जाली यह इस तरह से बेक पर आएगी इसको करने के लिए हमें यह लास्ट वाला और एंड वाला मिल के फ्रेंट होगा जो बाराफंदे इधर थे बाराफंदे इधर थे उनको ऐसे मिलाएंगे तो वह बैक वाला पोर्षन बन लेंगे मार कर मैंने पहले से लगा लख्खा है जो हमारी फॉर्स्ट जाली है और यह हमारी सेकेंड जाली है इनके दोनों के बीज चोटी वाले हम हम इनको गिनलेंगे कि यह कितने अधे मेरे इस वाले स्वेटर में फंदे बढ़के मेरे पास इस समय बढ़के इसमें होने चाहिए 340 फंदे कर लिए तो इनको डिवाइड मैंने कैसे किया है अब इसको हमें अपने हिसाब से करना पड़ेगा 85 फंदे वैसे होने चाहिए एक पार्ट में लेकिन मेरे थोड़ा सा उपर नीचे हो गए हैं तो इसको मैंने डिवाइड करा है इस जाली से और इस जाली के बीच में मेरे 86 फंदे है बीच की चोटी वाले फंदे को हम आगे होंगे वहां पर मैंने यह मार कर लगा लिया पहली चोटी यह जो पहली वाली जाली है और यह जो दूसरी वाली जाली है इनके बीच के फंदों को हम काउंट कर लेंगे और जो हाफ आएगा उसके पर मैंने मार कर लगा लिया है ठीक है तो यहां से लेके यहां तक य आ गई फिर सब के हाफ हाफ हम गिन लेंगे जो दोनों जालियों के बीच के फंदे हैं उनके हाफ हाफ गिन लेंगे और वहां पर हम मारकर लगा देंगे ठीक है और यह चोटी वाले फंदे को प्लस में रखेंगे इनको हम हाफ हाफ जो काउंट करेंगे उनको हम नहीं पिर इसका देखें यहां से यहां तक हाफ हो गया लास्ट में हमाई पास आधे फंदे जो बचेंगे इधर के यह वाले मैं आपको गिनके दिखाऊ एक तो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारह तेरह चौदर पंद्रह सोलर सतरह ठारह उन्निस बीस इकिस इधर है यह बारह फंदे से स्टार्ट हुआ लव पार्ट है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारह तेरह चौदर पंदर सोलर सतरह ठारह उन्निस बीस इकिस बाइस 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 फंदे इधर है और जब इन दोनों को हम ऐसे मिलाएंगे तो यह टोटल 44 फंदे हो जाएंगे जो कि हमारे बैक पार्ट के हो जाएंगे ठीक है मैं इसको सलाईयों पर डबल पॉइंटे निडल होती है ना उस पर डालके मैं आपको दिखाती हूँ एक चीज और इसको डिवाइड इसी तरह से करेंगे लेकिन स्लीप के पार्ट में अग हटाने पड़ते हैं तो अगर यह प्रॉपर एक बेसिक डिवाइड करने के बाद आप चाहें तो स्लीप में से चार पांच फंदे इधर फ्रंट पार्ट में और बैक पार्ट में दोनों तरब से लेके फंदे आप एड़ेस्ट कर सकते हैं बस आप यह ध्यान रख्येगा क कि फ्रंट और बैक में आपके इक्वल पार्ट हों स्लीप में हो सब में इक्वली लेकिन स्लीप में फ्रंट और बैक के एकॉर्डिंग थोड़े चार-पांच फंदे आप कम कर सकते हैं क्योंकि उसे बाद में हमें डिक्रीज ही करना होता है शेप देने के लिए तो आप अ बैक होगा फिर एक स्लीप होगी जैसे हम फ्रंट ओपन गले से सुरूब होने वाले स्टर में बनाते हैं और इसमें मुझे बाहां के फंदों में से थोड़े से फंदे इधर लेने थे इसलिए यह देखिए कि यह यह इधर एक दो तीन चार यह स्लीप वाले पॉर्शन से चार फंदे मैंने इधर ले लिया है और इधर से भी स्लीप वाले पॉर्शन से मैंने चार फंदे लेके और ऐसे तो इकोल हैं सारे फंदे लेकिन हमने स्लीप वाले फंदे में मैंने थोड़ा कम रखा है चार-चार फंदे दुनों तरफ से तो यह बीच वाला जो पॉंशन है वो मैंने 95 कर रखा है दूसरी यह फ्रंट वाली चोटी और यह देखिए यह बैक वाली चोटी है बिलकुल आमने सामने आएगी इस तरह से दीखेए यह और यह इस तरह से यह डिवाइड हो जाएगा आपका साइज अगर आप स्लीव वाला पॉशन में से फंदे नहीं लेना चाहते मतलब आपको स आब equal equal ही रखने हैं तो यह जो फंदा हमने इधर किया है यह इधर से लिया है वो इधर लेने की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी यह बाद में सिलाई करते समय यहां तक हम सिल देंगे ठीक है यह दोनों जो हमने कम फंदों से शुरू किया था 12 फंदे से शुरू किया था वो वाले इस साइड वाले से हमने इधर को ले लिया था और इसको बीच के फरन्ट और बैक को हमने 95 फंदों का कर लिया अब इसको हम यह अभी आप देख रहे होंगे यह इस तरह से ट्राइंगल यह है अब इसको हम सीधा कैसे करेंगे यह हम अपने नेक्स पार्ट में तो ठीक है इसी हिसाब से आप अपने साइज को कम जादा छोटा बड़ा कर सकते हैं तो मिलते हैं इसके नेक्स पार्ट में